Hello friends, welcome to Aliscience. आज हम स्टडी करने वाले हैं प्राणी ऊतक जंतु ऊतक के बारे में। आज हम एनिमल टिश्यू है उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए प्राणी ऊतक, सबसे पहले तो ऊतक किसे कहते हैं, टिश्यू क्या होता है। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था जिनके कार्य और संरचना और उनकी उत्पत्ति उद्भव समान होता है, ठीक है, जिनका फंक्शन है और जिनकी स्ट्रक्चर है, ऐसी सेल का ग्रुप उसको हम क्या बोल देंगे, टिश्यू कह देंगे। The group of cell that have similar structure and function, उसको हम बोल देंगे टिश्यू। ऐसे कोशिकाएं जिनके कार्य और संरचना समान होती है उनका समूह है ऊतक कहलाएगा, ठीक है। ऊतक का अध्ययन करना कहलाता है histology, histology, ठीक है, या हिंदी में कह देते हैं औतिकी, लेकिन आपको histology वर्ड ही याद रखना है। और ये है इम्पोर्टेंट हिस्टो वर्ड है, ये नोट कर लें। हिस्टो का मतलब होता है ऊतक, हिस्टो का मतलब ऊतक। जैसे फॉर एग्जांपल हम पढ़ेंगे एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, उसमें भी हिस्टो वर्ड आएगा, ठीक है। तो हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू, ऊतक। अब जो ऊतक होते हैं जंतु ऊतक, उनको चार भागों में बांटा गया है, उनकी कार्य और स्थिति के आधार पर, उनके पोजीशन और फंक्शन है उनके अकॉर्डिंग उनको चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से है? पहला है उपकला ऊतक, ठीक है, दूसरा संयोजी ऊतक है, और तीसरा है पेशी ऊतक है, और चौथा है तंत्रिका ऊतक। पहला है epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue और नर्वस टिश्यू, ठीक है। इस वीडियो में हम केवल उपकला ऊतक epithelial tissue के बारे में ही डिटेल से स्टडी करेंगे, बाकी जो तीनों रह गए उनको अलग अलग वीडियो में स्टडी करेंगे। तो देखिए सबसे पहले उपकला ऊतक किसे कहते हैं? उप यानी ऊपर, कला का मतलब झिल्ली, ठीक है, याद रखना है। जैसे एपी, एपी का मतलब मैंने आपको बताया था ऊपर, अबव, किसी चीज़ के ऊपर है, ठीक है। इसका अपोजिट मैंने आपको बताया था हाइपो, हाइपो का मतलब क्या होता है, नीचे, जैसे हाइपोडर्मिस, ठीक है, हाइपोथैलेमस, लेकिन यहाँ पर वर्ड कौन सा है, एपी, तो एपी। दूसरा थेलियल वर्ड है, ठीक है, थेलियल वर्ड का मतलब होता है ग्रोथ, वृद्धि, यानी किसी के ऊपर वृद्धि करना, किसी के अबव ग्रोथ करना। तो क्या होता है, अपने जितने भी आंतरिक अंग है, आंतरिक गुहा है, या जितने भी शरीर के अंग है, उनके ऊपर एक पतली झिल्ली पाई जाती है, ठीक है, और वो झिल्ली किसकी बनी होती है, वो उपकला ऊतक epithelial tissue की बनी होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अपनी स्किन है, स्किन का जो बाहर का आवरण है अधिचर्म एपिडर्मिस कहते हैं, तो वो किसकी बना है, वो epithelial tissue का बना है। इसी तरह जैसे मुंह है, मुंह के अंदर का जो भाग होगा, अपने मुंह के अंदर का भाग, ये किसका, किसके द्वारा ढका हुआ, किससे कवर है, ये epithelial tissue से ढका हुआ है। ढकने का काम करता है ये अंगों को, तो ढकने वाले को हम कह देते हैं आवरक, कवरिंग टिश्यू, यानी ये काम करता है लाइनिंग का, एक लेयर बनाएगा, लाइनिंग है किसी चीज़ को ढकना, लेयर बनाना किसी के। तो जैसे फॉर एग्जांपल हम आमाशय की बात कर लेते हैं, तो अपना जो आमाशय है, अपना स्टमक है, उसके अंदर का और का भाग पतली झिल्ली के द्वारा इसे ढका हुआ है इसे। तो अगर हम इस भाग को जूम करके देखें तो वो हमें कुछ इस तरह का दिखाई देगा। सबसे बाहर की, इसमें सबसे इनर साइड में ऐसे अंदर की ओर इसमें रहता है कौन सा, उपकला ऊतक, epithelial tissue है, ठीक है, epithelial tissue है, और हिंदी मीडियम वाले को भी एपिथेलियम या और हाँ इसको एपिथेलियम भी कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रख लेना है, एपिथेलियम भी कहते हैं इसको, और हिंदी मीडियम वालों को भी यही वर्ड याद रखना है, एपिथेलियम। उपकला ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। एपिथेलियल, एपिथेलियम प्रेजेंट होगी, उसके नीचे एक पतली झिल्ली होती है जिसको हम कहते हैं आधारी झिल्ली, बेसल मेम्ब्रेन, और उसके नीचे स्थित होते हैं संयोजी ऊतक, कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्ट करने वाले, जोड़ने वाले टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू। तो ये क्या करती है, इस प्रकार अपने जितने भी अंग है उनके अंदर को इस तरह ढकने का काम करती है, उनकी सतह को, उनकी लेयर को ढकने का काम कर रही है, एक लेयर बनाएगी। तो इसकी वजह से इसका नाम क्या हो जाएगा, कवरिंग टिश्यू, लाइनिंग टिश्यू या एपिथेलियम टिश्यू, उपकला ऊतक इसको हम कह देते हैं। कंप्लीट है। अब इन कोशिकाओं में देखो क्या होता है, <clears throat> ये कोशिकाएं पास पास सटी हुई रहती है और इनके अंदर जैसे कोशिकाएं हैं ये, तो कोशिकाओं के बीच में अगर खाली जगह होता है और इसमें लिक्विड भरा रहे, कुछ भरा रहे इसके अंदर, तो उसको हम क्या कहते हैं, उनका नाम होता है अंतर। अंतर का मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा के बीच में, किन के बीच में, कोशिकाओं के बीच में, तो कोशिकीय, अंतरकोशिकीय। और जो लिक्विड भरा हुआ होता है उसको हम कहते हैं आधात्री, ठीक है। जैसे अंतर का मतलब होता है दो या दो से अधिक के बीच में, जैसे अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच, अंतरराज्यीय, इंग्लिश में बोल देते हैं हम इनको inter cellular matrix, intercellular matrix. तो इनके बीच इसमें है ना इंटरसेलुलर मैट्रिक्स, इन कोशिकाओं के बीच में किसकी, एपिथेलियम टिश्यू की जो कोशिकाएं हैं, सेल्स है, उनमें इंटरसेलुलर मैट्रिक्स नहीं होता, ये एब्सेंट रहता है, क्योंकि इनमें कोशिकाएं एकदम पास पास सटी हुई रहती है। अगर होगा तो बहुत ही कम होगा। कंप्लीट। इनके अलावा इनमें कोई रुधिर वाहिनियाँ भी नहीं होती, ठीक है, ब्लड वेसल्स भी इन कोशिकाओं के अंदर नहीं पहुंचती। तो रुधिर वाहिनियाँ नहीं पहुंच रही है तो मैं इसमें बोल देता हूँ रुधिर वाहिनी जो होती है, ठीक है, इनमें अनुपस्थित होती है, यानी ब्लड वेसल्स है वो इनमें नहीं पाई जाएगी, ठीक है, ये इनमें एब्सेंट है। अब ब्लड वेसल्स नहीं है तो इनकी कोशिकाओं को न्यूट्रिशन तो चाहिए ना, भोजन चाहिए, पोषण चाहिए होता है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, जो फैट है वो सब चाहिए होता है, तो वो उनको कौन प्रदान करता है, ये संयोजी ऊतक ही इन कोशिकाओं को इस तरह प्रदान करेगा, ठीक है। या संयोजी ऊतक और इनके बीच में पाया जाता है क्या, आधात्री। अब देखो इसका जो ये वाला सतह है, इस वाली सतह को, इस वाली सतह को हम बोल देते हैं मुक्त सतह, फ्री सरफेस, फ्री सरफेस, मुक्त सतह कह देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अपनी त्वचा की बात करते हैं, त्वचा में ऊपर का जो लेयर ढकी हुई है उसको हम कहते हैं अधिचर्म। क्या नाम है, अधिचर्म। मैं यहाँ लिख देता हूँ अधिचर्म, एपिडर्मिस। अब एपिडर्मिस के जो बाहर की सतह है, जो एक सतह है, वो तो क्या है, अपने वातावरण के संपर्क में, एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, फ्री सतह। दूसरी इसके उल्टी साइड की जो रहेगी वो कहाँ रहेगी, अपनी त्वचा के सतह में, के संपर्क में, तो वो क्या कहलाएगी, इसकी संयोजी ऊतक के संपर्क में। इसी तरह से आमाशय की बात करते हैं तो आमाशय में जो परत यहाँ पर पाई जा रही है इस साइड में, तो ये तो यहाँ की जो सतह है, ठीक है, जो खाना आएगा उनके संपर्क में, तो मुक्त सतह बाहरी वातावरण इनके संपर्क में, और अंदर वाली जो साइड रहेगी इसकी, ये वाली साइड, वो किसके संपर्क में रहती है, कनेक्टिव टिश्यू संयोजी ऊतक के संपर्क में रहती है। तो ये हो गए हमारे पास epithelial tissue, कवरिंग टिश्यू को हम कहते हैं। इनको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। अब तीन पार्ट में डिवाइड क्यों कर रहे हैं, एक तो इसमें सरल, दूसरा है स्तरित और संयुक्त, स्ट्रेटिफाइड कंपाउंड इसको कहते हैं, और दूसरा है विशिष्ट। अब देखो ये क्या चीज़ है, जैसे ये हमारे पास है संयोजी ऊतक, कनेक्टिव टिश्यू, इसके ऊपर प्रेजेंट है आधारी झिल्ली, ये आधारी झिल्ली है, इसके ऊपर कोशिकाएं प्रेजेंट है, एपिथेलियल सेल्स, यानी जो उपकला ऊतक की कोशिकाएं उपस्थित है। तो अगर इनकी एक ही लेयर होती है, एक लेयर है, एक ही परत है, तब तो हम उसको बोल देंगे क्या, सरल सिंपल epithelial tissue. लेकिन अगर उनकी एक से ज़्यादा लेयर प्रेजेंट है, बहुत सारी लेयर प्रेजेंट है उपकला ऊतक की, तो हम उनको क्या बोल देंगे, उनका नाम हो जाएगा स्तरित या संयुक्त, स्ट्रेटिफाइड और कंपाउंड। इन दोनों में से हम एक काम वर्ड काम में लेंगे। तो इसमें हम बोल देंगे more than one layer present है, ठीक है, एक से ज़्यादा परतें स्थित है। और विशिष्ट क्या होते हैं, इनमें रूपांतरण होने से, इनमें मॉडिफिकेशन होने से कुछ अलग टाइप के ऊतक बन जाते हैं epithelial tissue, उनको हम बोल देंगे विशिष्ट मॉडिफाइड टिश्यू या स्पेशलाइज्ड टिश्यू। अब इन तीनों के बारे में हम डिटेल से स्टडी कर लेते हैं। ओके, अब हम सरल उपकला ऊतक उसके बारे में जान लेते हैं। सिंपल एपिथेलियम टिश्यू है उसके बारे में जान लेते हैं। मैंने आपको बताया था इसकी कितनी परत होती है, ओनली वन लेयर होती है, तब उसको हम क्या बोल देते हैं, सरल उपकला ऊतक कह देते हैं। ये तीन प्रकार की होती है उनकी कोशिकाओं के आकार के आधार पर। पहला है शल्की स्क्वेमस, दूसरा है घनाकार क्यूबॉइडल, और तीसरा होता है स्तंभाकार कॉलमनर। ठीक है, अब इनके नाम क्यों पड़ा है, तो देखो शल्की वाले में क्या होता है, जो कोशिकाएं हैं ये होती है चपटी और पतली कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। चपटी और पतली कोशिकाएं हैं, सेल्स है, यानी हम बोल देंगे थिन है और फ्लैट है, तो हम फ्लैटेनेड कह देते हैं उसको, फ्लैट सेल्स को, फ्लैटेनेड सेल्स, उससे ये बना है, कंप्लीट है। लेकिन जो घनाकार है ये कैसी कोशिकाओं से बना होता है, घन जैसी कोशिकाएं हैं, यानी क्यूबॉइडल सेल है, क्यूब टाइप की सेल है, उससे बना होता है, ठीक है, जिनकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बराबर होती है। स्तंभाकार है, ये लंबी कोशिकाओं से बना है, ठीक है, लॉन्ग सेल्स होती है इनमें, और कैसी होती है, स्तंभ के जैसी होती है, कॉलम शेप होती है, या हम बोल देते हैं सिलेंड्रिकल होती है, सिलेंड्रिकल लंबी पतली सेल्स है, उनसे बना है। अब देखें शल्की उपकला ऊतक में क्या होता है, चपटी सेल से बना, मैंने बता दिया, पतली होती है, फ्लैटेंड सेल होती है। इनमें यही है कि सेल्स के नीचे ये जो रेड कलर से जो मैंने दिखाया है ये है आधारी झिल्ली, ठीक है, आधारी झिल्ली, बेसल मेम्ब्रेन। और बेसल मेम्ब्रेन के नीचे इनमें क्या होता है, ये संयोजी ऊतक है, जो हम आगे वीडियोज में पढ़ेंगे। संयोजी ऊतक है यानी कनेक्टिव टिश्यू है। अब इनकी जो सेल्स है ये कैसे दिखती है, जैसे जो फर्श होता है, ठीक है, उस पर हम दो टाइल्स लगाते हैं, ठीक है, उसके जैसी दिखाई देती है, पतली चपटी सेल से बना सिंगल लेयर है, एक ही परत है। तो फर्श पर टाइल्स जो होती है, जो फ्लोर है उस पर टाइल्स जैसी स्ट्रक्चर इसकी दिखेगी हमें, कौन से की, सरल शल्की उपकला ऊतक की। अब ये प्रेजेंट कहाँ होते हैं, देखो इनका मेन काम क्या होता है, इनका मेन काम होता है विसरण में सहायता करना, विसरण की सीमा बनाना, ठीक है, यानी डिफ्यूज़न में हेल्प करता है। अब डिफ्यूज़न किसे कहते हैं, जैसे हम इसको रिसाव कह सकते हैं, कोई भी चीज़ अपनी हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर जाए, हाई से लो की ओर जाना, कोई भी मूवमेंट कर रहा है उसको विसरण कहते हैं या डिफ्यूज़न कहते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल अपने जो फेफड़े हैं, फेफड़ों में आपने पढ़ा है कूपिकाएँ होती है, इस तरह कूपिकाएँ होती है, ठीक है, ये कूपिका है, एल्वियोली है, गुब्बारे जैसी संरचना, बलून लाइक स्ट्रक्चर होती है। इसके पास में रक्त वाहिनी ऐसे जाती है, ब्लड वेसल्स ऐसे जाएगी। अब जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लास्ट में पहुंचती है हमारी कूपिकाओं में, एल्वियोली में। अब ये क्या करती है, इस ऑक्सीजन को डाल देती है कहाँ पर, ब्लड वेसल्स में, कूपिकाएं, ठीक है। और इसमें ब्लड में से, रक्त में से कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, ये बाहर निकाल देती है इसे। तो यहाँ पर ये डिफ्यूज़न हो रहा है, ऑक्सीजन का डिफ्यूज़न होता है ब्लड के अंदर, और ब्लड से जो अपनी कूपिका है यानी एल्वियोली है उसमें हो रहा है डिफ्यूज़न किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का। तो अपनी कूपिका के अंदर कौन सी जो एपिथेलियम प्रेजेंट होगी, वो होगी सरल शल्की उपकला, simple squamous epithelium, कहाँ पर, एल्वियोली कूपिका में। इनके अलावा हमारी जो रक्तवाहिनियाँ होती है, ठीक है, उसके अंदर भी यही होती है। हमारी जो ब्लड वेसल्स है उसमें भी simple squamous epithelium प्रेजेंट है, सरल शल्की उपकला ऊतक प्रेजेंट है, दोनों जगह पर आपको याद रखना है। जैसे ब्लड वेसल्स ऐसे होती है रक्तवाहिनियाँ, तो इसका जो आंतरिक सतह जो होता है ना वो किससे बना है, ये बना है simple squamous epithelium से, सरल शल्की उपकला ऊतक से। इनके अलावा और कहाँ प्रेजेंट होता है, तो आपने नेफ्रॉन पढ़ा है, जैसे मैं यहाँ नेफ्रॉन बना देता हूँ, ठीक है, नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर, नेफ्रॉन कहाँ होते हैं, किडनी के अंदर होते हैं, हमारे गुर्दे के अंदर होते हैं, वृक्क के अंदर होते हैं, उसमें इस तरह स्ट्रक्चर होती है किडनी के अंदर, ठीक है, ऐसे स्ट्रक्चर होती है किडनी में। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसका नाम होता है बोमेन संपुट, बोमेन कैप्सूल, बोमेन संपुट, ठीक है, बोमेन कैप्सूल।
इस बोमेन कैप्सूल में भी कौन सी प्रेजेंट है? शल्की उपकला ही प्रेजेंट है, ये वाली ही प्रेजेंट है। इनके अलावा ये जो स्ट्रक्चर होती है ना, यू जैसी स्ट्रक्चर बनती है, इस यू जैसी स्ट्रक्चर का नाम होता है हेनले का लूप, लूप ऑफ हेनले, ठीक है, इंग्लिश का नाम भी यही है, लूप ऑफ हेनले। इस लूप में दो आर्म होती है, देखो एक आर्म तो नीचे की तरफ जा रही है ऐसे, और एक आर्म एक भुजा ऊपर की ओर जा रही है। दो भुजाएं हैं, दो आर्म है, एक नीचे जा रही है, एक ऊपर आ रही है। नीचे जा रही है उसको हम कहते हैं अवरोही भुजा। क्या कहलाएगी? अवरोही, घटता हुआ क्रम, डिसेंडिंग आर्म कहलाएगी। और इस डिसेंडिंग आर्म में भी कौन सी उपकला ऊतक होती है? इसमें भी simple squamous epithelium है, सरल शल्की उपकला है। कहाँ कहाँ हो गया? बोमेन संपुट, बोमेन कैप्सूल के अंदर हो गया, ठीक है। दूसरा हेनले के लूप की जो अवरोही भुजा है उसमें है, द लूप ऑफ हेनले की डिसेंडिंग आर्म में है, एल्वियोली यानी कुपिका में है और ब्लड वेसल्स में है। कौन सी? सरल शल्की उपकला ऊतक। कंप्लीट है, ओके। एक चीज़ और याद रखना है, एक वर्ड है पेरिटोनियम, मैं यहाँ लिख रहा हूँ पेरिटोनियम, इंग्लिश का नाम भी यही है पेरिटोनियम, ठीक है। अब पेरिटोनियम ये क्या होता है, अपने जितने भी इंटरनल ऑर्गन है, आंतरिक अंग है, उनको चारों ओर से पतली झिल्ली उसको ढके हुए रखती है। जैसे अपनी किडनी उनको भी ढकेगी, अपना लीवर है उसको भी ढकेगी, अपना आमाशय है उसको भी ढकेगी। तो जितने भी आंतरिक है उनको पतली झिल्ली ढकती है। और ढकने का काम कौन करता है? एपिथेलियम। इसका मतलब पेरिटोनियम भी क्या है? एपिथेलियम ही है। और इस पहले तो ये पेरिटोनियम भी किससे बनी है? ये सरल शल्की उपकला ऊतक से ही बनी। आपको इसको याद कैसे करें, तो इसको याद करने का तरीका है, पेरी का मतलब होता है चारों ओर, चारों ओर, ठीक है, ये याद रखना है। जैसे फॉर एग्जांपल हिंदी में कह देते हैं परी, जैसे आप पढ़ते हो परी प्लस आवरण, पर्यावरण, परी का मतलब चारों ओर। तो चारों ओर अपने जितने भी इंटरनल ऑर्गन है, आंतरिक अंग, उनको ढकने के लिए झिल्ली, उसका नाम क्या है? पेरिटोनियम। कंप्लीट है। तो ये हो गया हमारे पास सरल शल्की उपकला ऊतक। अब हम जान लेते हैं सरल घनाकार उपकला ऊतक क्या होते हैं। ओके, अब हम सरल घनाकार उपकला ऊतक है उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखें, मैंने बता दिया था इनका शेप कैसा होगा, आकार कैसा है, क्यूब शेप है, घनाकार होती है ये कोशिकाएं। इनमें केंद्रक बीच में स्थित होता है, मध्य में स्थित होता है, ठीक है। अब ये कहाँ पर, अभी देखें ये तो है इसका आधारी झिल्ली और ये है संयोजी ऊतक, कंप्लीट है। अब ये प्रेजेंट कहाँ पर होता है और इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम था विसरण, डिफ्यूजन करना। इसका मेन काम होता है अवशोषण, ठीक है, एब्जॉर्प्शन। दूसरा इसका काम है उत्सर्जन करना, एक्सक्रीशन।
तीसरा इसका जो काम होता है वो होता है श्रावण करना, स्राव करना किसी चीज़ का, ठीक है, सेक्रेशन। तो ये तीन काम है इसके, कौन कौन से? अवशोषण है, ठीक है, उत्सर्जन है और स्रावण है, इन तीनों जगह पर काम आती है। अब ये कहाँ प्रेजेंट है, तो देखिए नाम में पता चल रहा है अवशोषण, तो हमें पता है जब अपना यहाँ पर नेफ्रॉन में पानी छनकर यहाँ पर आता है तो जो पानी है उसमें यूरिया घुली हुई रहती है, तो वापस अवशोषण होता है इस नली के द्वारा, इन नली के द्वारा। इस नली का नाम होता है पीसीटी, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, समीपस्थ कुंडलित नलिका, पीसीटी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, ठीक है। और इसका नाम होता है डीसीटी। ये दोनों जल के पुनरावशोषण में काम करती है, रीअब्जॉर्प्शन में काम करती है। डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, दूरस्थ कुंडलित नलिका, समीपस्थ कुंडलित नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका, ठीक है। और साथ में जब हम दवाइयाँ आदि लेते हैं तो उनको भी इस डायरेक्ट इसके अंदर मूत्र के अंदर यहाँ पर स्रावित कर दिया जाता है, स्रावित यानी स्राव किया जाता है, सॉरी उत्सर्जित कर दिया जाता है, उत्सर्जन का काम यहाँ पर पता चल गया। इनके अलावा ये जो आरम है, ठीक है, कौन सी है, ये है आरोही भुजा, ठीक है, असेंडिंग आर्म। इसमें भी कौन सी जो एपिथेलियम प्रेजेंट होती है, ये वाली एपिथेलियम ही प्रेजेंट होती है, सरल घनाकार उपकला ऊतक ही प्रेजेंट है। किसमें? पीसीटी में, आरोही भुजा में, डीसीटी में। अवरोही में तो कौन सी थी? शल्की थी, स्क्वेमस थी। इनके अलावा ये जो होता है इसका नाम होता है संग्रह नलिका, संग्रह नलिका, कलेक्टिंग डक्ट। तो कलेक्टिंग डक्ट जो होता है, ठीक है, इसके अंदर भी कौन सी है, यही है हमारे पास घनाकार उपकला, ठीक है, क्यूबॉइडल सेल। तो कहाँ कहाँ प्रेजेंट हो गई? संग्रह नलिका कलेक्टिंग डक्ट में किसका पार्ट है? नेफ्रॉन का पार्ट है, वक्राणु जिसको हम कहते हैं। डीसीटी में दूरस्थ कुंडलित नलिका में, पीसीटी समीपस्थ कुंडलित नलिका में, और हेनले का लूप है उसकी आरोही भुजा में, असेंडिंग आर्म में। तो इन सभी के अंदर कौन सी है? ये है। इनके अलावा एक चीज़ याद रखना, जितनी भी ग्रंथियाँ होती है, जितनी भी ग्लैंड्स होती है, तो ग्लैंड्स के अंदर भी यही आ प्रेजेंट होती है। फॉर एग्जांपल वृषण है, अंडाशय है, उसमें होती है जर्मिनल एपिथेलियम, जनन उपकला, जर्मिनल एपिथेलियम वृषण में हो गया, अंडाशय हो गया। लार निकालता है तो कुछ लार स्रावित होती है, सेक्रेशन होता है सलाइवा का, तो लार ग्रंथि सलाइवरी ग्लैंड है, उसमें भी प्रेजेंट है। इनके अलावा जितनी भी ग्रंथ स्वेट पसीना का स्राव करती है, स्वेट ग्लैंड, श्वेत ग्रंथि, उसमें भी है। तो ग्रंथियों में कौन सी पाई जाती है? क्यूबॉइडल, ठीक है, एपिथेलियम पाई जाती है। तो ये हो गया हमारे पास कि क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है। अब हम देख लेते हैं कोलमनर जो एपिथेलियम है, स्तंभाकार उपकला ऊतक है, ये कहाँ पाए जाते हैं। ओके, अब हम जान लेते हैं स्तंभाकार उपकला ऊतक कहाँ पाए जाते हैं। तो देखिए इनका एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है, इसकी जो मुक्त सतह होती है, फ्री सरफेस होता है इस साइड में, ठीक है, इसको हम बोल देंगे क्या, मुक्त सतह, फ्री सरफेस।
तो इस फ्री सरफेस पर क्या होता है, किसी के अंदर तो इस साइड में फ्री सरफेस की साइड में ऐसी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, ऐसे इस वाली सतह पर, और इन स्ट्रक्चर को हम कहते हैं माइक्रोविल्लई, माइक्रोविल्लई या रसांकुर बोल दें या सूक्ष्मांकुर बोल दें। हिंदी में इसका नाम में चेंजिंग आती है, कहीं सूक्ष्मांकुर लिखा हुआ मिलता है, कहीं पर रसांकुर लिखा हुआ मिलता है, ठीक है। ये आपको कंफ्यूजन नहीं होना, रसांकुर भी कहते हैं इनको, ठीक है। ये उपस्थित होते हैं किस साइड में, फ्री सतह पर। और ये कहाँ मिलेगा, ये हमारे आंतर में मिलेगा। इंटेस्टाइन जो होती है उसके अंदर इस टाइप का एपिथेलियम है। तो आंतर की जो आंतरिक भित्ति है उस पर पाए जाने वाली उपकला कौन सी है, कोलमनर है, स्तंभाकार है। कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारी छोटी आंत है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, या लार्ज इंटेस्टाइन में भी इस तरह का होता है, लेकिन हम इंपॉर्टेंट चीज़ है स्मॉल इंटेस्टाइन। उसके जो आंतरिक सतह है, अंदर वाली जो सरफेस है, उस पर जो उपकला पाई जाती है वो कौन सी होगी, ये वाली। कंप्लीट है। ओके, नेक्स्ट क्या होता है, कुछ ऐसे भी होती है कोशिकाएं जिनके ऊपर फ्री सरफेस जो होता है, जैसे ये कोशिका है, ये कोलम वाली सेल है, यानी स्तंभाकार कोशिकाएं हैं ये वाली, ठीक है। नीचे इसमें आधारी झिल्ली है ये वाली, और उसके नीचे संयोजी ऊतक है, कनेक्टिव टिश्यू है ये वाला, ठीक है। तो इसकी जो मुक्त सतह है, फ्री सरफेस है, उस पर ऐसे धागे धागे से पाए जाते हैं, धागे नाम जो बाल जैसी स्ट्रक्चर होती है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर है, और इसको हम कहते हैं सीलिया। क्या नाम होता है, सीलिया, पक्षमाभ कहते हैं। तो ऐसी उपकला का नाम होता है सीलिएटेड एपिथेलियम, सीलिएटेड एपिथेलियम या पक्षमाभी उपकला, ठीक है। ये भी किस प्रकार की है, स्तंभाकार उपकला ही है, कोलमनर एपिथेलियम ही है। ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो देखो इसके जो बाल है ना, ये बाल जैसी स्ट्रक्चर, ये ऐसे मूव करते रहते हैं, जैसे अंगुलियां ऐसे ऐसे मूव कर रही है, और किसी भी चीज़ को इधर से आ रही है तो ऐसे करके ये आगे पहुंचा रही है, गति में सहायता करेंगे इस तरह। तो ये कहाँ मिलेंगे, ये हमारे जो श्वास नली है, ठीक है, श्वास नली जिसको हम कह देते हैं ट्रेकिया या विंड पाइप, ठीक है, उसमें है, ये सांस की नली है उसके अंदर है। इनके अलावा जो अपना मादा जनन तंत्र की हम बात करते हैं, ठीक है, तो मादा जनन तंत्र में आपने इस तरह स्ट्रक्चर पढ़ी होगी, अंडाशय होता है, अंडवाहिनी होता है, गर्भाशय होता है, योनि है, ठीक है, यानी ये है हमारे पास फेलोपियन ट्यूब, यूट्रस नहीं बात कर रहे हैं हम, इसकी बात कर रहे हैं। ये है, क्या नाम है इसका, अंडवाहिनी, अंडवाहिनी, फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब। तो इस फेलोपियन ट्यूब के अंदर भी कौन सी होती है, ये पक्षमाभी सीलिएटेड एपिथेलियम ही है। क्यों है, जैसे अंडा, अंडाणु जो होता है ना, अंडा, वो निकल कर यहाँ से आगे चलता है, ओवम जो है ना यहाँ से निकल कर आगे चलेगा, तो ये ऐसे करके मूवमेंट उसको देगी। इधर से जो शुक्राणु आता है, ठीक है, तो स्पर्म आता है, तो वो यहाँ पहुँचेगा, तो ये ऐसे मूवमेंट करके उसको यहाँ तक, इसके अंडाणु तक पहुँचाएगी, तो गति में इस तरह सहायता करती है। इसका जो मेन काम है वो काम भी इसका है, एक तो अवशोषण करना, एब्जॉर्प्शन करना, और दूसरा होता है इसका काम श्रावण, सेक्रेशन। ये इसके दो मेन फंक्शन है। तो देखें हमने कौन कौन से पढ़ लिया। सरल उपकला सिंपल एपिथेलियम एक ही लेयर से बना है, तीन टाइप का हो गया, स्क्वेमस सल्की, क्यूबॉइडल घनाकार, कोलमनर स्तंभाकार। कंप्लीट है। इनकी सेल के अकॉर्डिंग इसको अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसका जो केंद्रक है वो कहाँ होता है? आधार में स्थित होता है, बेस में इसका जो न्यूक्लियस है ये प्रेजेंट है, याद रखना है। इनका तो सेंटर में होता है लेकिन इसका बेस में होता है, ठीक है। इसका मेन काम होता है क्या? विसरण, डिफ्यूजन करना। इसका मेन काम क्या है? एब्जॉर्प्शन, सेक्रेशन और एक्सक्रीशन, अवशोषण, उत्सर्जन और स्रावण। इसका मेन काम है अवशोषण और स्रावण, एब्जॉर्प्शन और सेक्रेशन। ये कहाँ प्रेजेंट है? ये कुपिका एल्वियोली में, ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट है। जितनी भी अंतरांतरिक ऑर्गन है उसके पेरिटोनियम में प्रेजेंट है। इनके अलावा बोमेन संपुट में है और हेनले के लूप की आरोही भुजा में है। ये कहाँ प्रेजेंट है? ये उपस्थित होता है पीसीटी में, डीसीटी में, संग्रह नलिका में, कलेक्टिंग डक्ट्स को हम कहते हैं, और हेनले के लूप की आरोही जो असेंडिंग आर्म है उसमें। ये कहाँ उपस्थित है? ये हमारे आंतर में उपस्थित है। उसमें रस क्या पाए जाते हैं? सूक्ष्मांकुर या रसांकुर पाए जाते हैं, माइक्रोविलाई प्रेजेंट होते हैं, और श्वास नली में और अंडवाहिनी में उपस्थित होते हैं, जिसको हम बोल देते हैं सिलिएटेड पक्ष्माभी उपकला, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास सरल उपकला ऊतक है, उसके बारे में जान लेते हैं। stratified epithelium है, उसके बारे में जानते हैं। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जो सिंगल लेयर प्रेजेंट होती है इस तरह केवल उपकला ऊतक में, नीचे आधारी झिल्ली है और उसके नीचे संयोजी ऊतक है, बेसल मेम्ब्रेन है, कनेक्टिव टिश्यू है और ये एक एपिथेलियम है। सिंगल लेयर प्रेजेंट है तब तो हमने कहा था सरल उपकला ऊतक, लेकिन उसकी बहुत सारी लेयर प्रेजेंट होती है इस तरह, ठीक है, बहुत सारी, तो उसको हम क्या बोल देंगे? उसको बोल देंगे स्तरित या संयुक्त, स्ट्रेटिफाइड और कंपाउंड। अब ये भी तीन टाइप की हो गई, पहले हो गई शल्की, ठीक है, दूसरी हो गई घनाकार और तीसरी हो गई स्तंभाकार, ठीक है। स्क्वेमस है, क्यूबॉइडल है एंड कॉलमनर है, तीन टाइप की हो गई। अब जो स्क्वेमस है ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है? देखो इसका मेन काम होता है शरीर को, अपनी बॉडी को घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है, उससे बचाना। तो जहाँ जहाँ पर भी घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है, वहाँ पर कौन सी होगी? stratified squamous epithelium होती है, स्तरित शल्की उपकला होती है। जैसे अपनी स्किन है, त्वचा है, ठीक है, अपनी जो त्वचा है उसकी जो बाहरी परत है उसको हम कहते हैं अधिचर्म एपिडर्मिस स्किन की। तो ये इसमें कौन सी एपिथेलियम हो जाएगी? स्तरित शल्की होगी, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस होगी। दूसरा है ग्रसिका ओसोफेगस। ओसोफेगस कौन सी है? जो नली होती है जो हमारे आमाशय में भोजन को लेके जाएगी, स्टमक में अपने जो फूड है उसको लेके जा रही है। तो यहाँ पर फूड इसके अंदर जाएगा तो इसको फ्रिक्शन पड़ता है उस पर भी, तो उससे बचाने के लिए क्या है, यहाँ पर शल्की उपकला है, स्तरित स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस है। उसके अलावा मलाशय जो होता है, रेक्टम है। रेक्टम क्या होता है? जो हमारी बड़ी आंत है वो इस तरह चलती है, इस तरह, इधर छोटी आंत है, ये छोटी आंत खुलती है बड़ी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये लार्ज इंटेस्टाइन में ओपन होती है। फिर लार्ज इंटेस्टाइन उसका एंड का जो पार्ट होता है वो है रेक्टम, और जो गुदा में खुल जाता है, एनस में खुलेगा। तो यहाँ पर भी तो आपको पता है कि जो फिशेज है, मल है, वेस्ट है, वो आके इकट्ठा होता है, तो उसकी वजह से प्रेशर पड़ता है, तो घर्षण होगा, फ्रिक्शन होगा, उससे बचाने के लिए यहाँ पर क्या है, मलाशय में क्या है, रेक्टम में क्या है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस स्तरित शल्की उपकला है। इसी तरह जो वेजाइना है, योनि है, ठीक है, उसमें भी क्या होती है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस स्तरित शल्की उपकला होती है, क्योंकि वहाँ पर भी क्या होता है, इंटरकोर्स जो होता है, ठीक है, मैथुन के समय क्या होगा, घर्षण होता है, उस घर्षण से बचाने के लिए वहाँ पर क्या होती है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम होती है। तो आशा करता हूँ आपको ये सब याद रह जाएंगे, इनमें कोई आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। जहाँ पर भी घर्षण से जुड़ी हुई चीज़ आ गई, आप उसमें आप ये बता सकते हो ये चीज़ें हैं। नेक्स्ट स्टडी करते हैं हम स्तरित घनाकार उपकला, स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट है। तो मैंने आपको जब सरल वाला पढ़ रहे थे तो इसके बारे में बनाया था कि जितनी भी ग्रंथियाँ होती है, ठीक है, उसके अंदर कौन सी होती है, स्तरित घनाकार, सॉरी घनाकार उपकला होती है। तो अब उनमें से दो ग्रंथियाँ हम निकाल लेते हैं, एक का नाम है स्तन ग्रंथि और दूसरा है अग्नाशय, मेमरी ग्लैंड और पेनक्रियाज। मेमरी ग्लैंड दूध बनाने वाले ग्रंथि, ब्रेस्ट, स्तन, ठीक है। तो इसकी जो वाहिका होती है, इसकी जो वाहिका होती है, इसकी जो डक्ट होती है, उसके अंदर कौन सी प्रेजेंट रहेगी, घनाकार रहेगी, क्यूबॉइडल रहेगी। इनके अलावा जो आँख का कंजक्टिवा पार्ट होता है, अपनी आइज का कंजक्टिवा होता है, उसमें भी कौन सी उपकला है, कौन सी एपिथेलियम है, स्तरित क्यूबॉइडल एपिथेलियम है। कंप्लीट है, ओके। नेक्स्ट आ जाते हैं स्तरित स्तंभाकार उपकला ऊतक। स्तरित स्तंभाकार उपकला ऊतक है, ये कहाँ पर प्रेजेंट है, स्ट्रेटिफाइड कोलमनर। एक तो ये प्रेजेंट है मूत्र मार्ग में, जैसे हमने पढ़ा था ये मूत्राशय है और ये खुल जाता है मूत्र मार्ग में इस तरह, ठीक है। ये है मूत्राशय, यूरिनरी ब्लैडर, ये है यूरिनरी ब्लैडर, और ये जो ब्लैडर होता है ये ओपन होता है किसमें, यूरेथ्रा में, मूत्र मार्ग में। तो मूत्र मार्ग का जो आंतरिक भाग रहेगा यहाँ पर जो उपस्थित होती है वो कौन सी है, यूरेथ्रा के, यूरेथ्रा के अंदर स्तरित स्तंभाकार, स्ट्रेटिफाइड कोलमनर, कंप्लीट है। इसी तरह गर्भाशय, गर्भाशय मैंने आपको बताया था ये मादा जनन तंत्र है, ठीक है, उसमें अंडवाहिनी है, अंडवाहिनी में, में तो कौन सी थी, पक्ष्माभी थी, ठीक है, और ये गर्भाशय है। तो जो गर्भाशय का आंतरिक भाग होता है उसमें भी कौन सी प्रेजेंट होती है, गर्भाशय के अंदर स्तरित स्तंभाकार उपकला, स्ट्रेटिफाइड कोलमनर। इसी तरह होता है एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस क्या है, मैंने आपको जब पाचन तंत्र पढ़ते हैं तो आपने पढ़ा होगा कि जब खाना निगलते हैं तो श्वास नली को ढकने के लिए एक ढक्कन होता है, उस वो ढक्कन पे भी कौन सी प्रेजेंट होती है, स्ट्रेटिफाइड कोलमनर एपिथेलियम प्रेजेंट होती है। तो ये हो गया हमारे पास स्तरित संयुक्त उपकला ऊतक। अब हम जान लेते हैं विशिष्ट उपकला ऊतक कौन कौन से होते हैं। ओके, अब हम जो विशिष्ट उपकला ऊतक है, स्पेशलाइज्ड एपिथेलियम टिश्यू है, उसके बारे में जान लेते हैं। ये क्या करते हैं कि वही होते हैं, स्तरित होते हैं या जो सरल उपकला ऊतक होते हैं उसमें मॉडिफिकेशन रूपांतरण होने से बनते हैं। ये पांच टाइप के हैं हमारे पास। पहला है आभासी स्तरित उपकला ऊतक, संक्रामी उपकला ऊतक, ग्रंथिल उपकला, तंत्रिका संवेदी उपकला और वर्णकित उपकला। Pseudo stratified epithelium, transitional epithelium, glandular epithelium, neurosensory epithelium and pigmented epithelium. अब देखो ये चीज़ें क्या है। सबसे पहले स्टडी करते हैं हम pseudo stratified आभासी स्तरित उपकला ऊतक। अब इसमें क्या होता है कि ये उपकला ऊतक में जैसे हमने पढ़ा था ये बेसल मेम्ब्रेन है, बेसल मेम्ब्रेन यानी आधारी झिल्ली है, और उसके नीचे हमने पढ़ा था कि संयोजी ऊतक है, कनेक्टिव टिश्यू है। अब उनके ऊपर पाई जाती है इस तरह ये ऊतक, ठीक है, इस तरह के होते हैं। हालांकि ये लेयर तो एक ही है, ठीक है, इनकी परत कोशिकाओं की एक ही होती है कोशिकाओं की, लेकिन छोटी और बड़ी कोशिकाएं होने की वजह से सेल साइज छोटी और बड़ी होगी, इसकी वजह से ऐसा लगता है कि बहुत सारी लेयर है। एक लेयर है तब हम उसको क्या कहते हैं, सरल कह देते हैं ना, एक लेयर होती है, सिंपल एपिथेलियम कह देते हैं। और बहुत सारी लेयर होती है तो उसको हम क्या बोल देते हैं, स्तरित कह देते हैं, स्ट्रेटिफाइड कह देते हैं, ठीक है। तो ये है तो सरल ही, लेकिन इनमें जो कोशिकाएं छोटी बड़ी होने से ऐसा लगता है कि दो या बहुत सारी परतें हैं, तो इसकी वजह से रियल में परत नहीं, आभासी है, तो pseudo stratified रियल में नहीं है, ये आभासी स्तरित उपकला ऊतक कह देते हैं। ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है, ये हमारी श्वास नली जो होती है, ट्रेकिया जो होती है, विंड पाइप जो है, ठीक है, उसमें प्रेजेंट है। इनके अलावा ये ग्रसनी, ग्रसनी क्या होता है, जैसे हम पाचन तंत्र और श्वसन तंत्र का डायग्राम बनाते हैं इस तरह, ठीक है, तो जो श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र का भाग है कंबाइंड भाग में खुलता है, उसको हम कहते हैं ग्रसनी, फेरिंग्स, जो ग्रसिका में खुलती है, श्वास नली में खुलती है। नाक का जो अंदर का भाग होगा उसमें भी प्रेजेंट है, कौन सी प्रेजेंट है, pseudo stratified epithelium, आवासी स्तरित उपकला ऊतक प्रेजेंट है, ठीक है। कहाँ कहाँ, श्वास नली, ग्रसनी और नाक में, ट्रेकिया में, फेरिंग्स में और नोज में। नेक्स्ट हम बात करते हैं संक्रामी उपकला ऊतक, या इसको संक्रमण उपकला ऊतक भी कहा जाता है, दोनों नाम इसी के ही है। transitional epithelium, इसकी मेन विशेषता क्या होती है, इनमें आधारी झिल्ली जो होती है, आधारी कला या आधारी झिल्ली, ठीक है, यानी हम बोल देते हैं बेसल मेम्ब्रेन, ठीक है, ये नहीं होती, ये एब्सेंट होती है, इनमें बेसल मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती। इसके वजह से इनमें क्या होता है, प्रसारण की क्षमता होती है, ये फैल सकती है, एक्सपेंड हो सकती है, इनमें कैपेसिटी होती है एक्सपेंड होने की, ठीक है, इनमें। अब ये कहाँ प्रेजेंट होती है, ये यूरिनरी ब्लैडर में प्रेजेंट है, मूत्राशय में प्रेजेंट है। जैसे मूत्राशय हम इस तरह बनाते हैं और फिर मूत्र मार्ग दिखाते हैं, तो मूत्राशय में जब मूत्र भर जाता है तो ये फैलता है, तो फैलने में इसमें क्षमता होती है। और इसका आंतरिक जो भाग होता है ना मूत्राशय का, वो किससे बना है, ये बना है संक्रामी उपकला, transitional epithelium से बना है। नेक्स्ट है ग्रंथिल उपकला, ठीक है, glandular epithelium, जो हमने पढ़ा था स्तंभाकार, ठीक है, और दूसरा हमने पढ़ा है घनाकार, ठीक है, कोलमनर, और नेक्स्ट था क्यूबॉइडल, ठीक है, इनमें चेंजिंग होने से, इनमें मॉडिफिकेशन होने से ग्रंथियां बन जाती है और ग्रंथि उपकला कहाँ पाई जाती है, ग्रंथियों में पाई जाती है। इसके लिए मैं एक फर्दर वीडियो बना दूंगा, दूसरा वीडियो बना देंगे जिसमें हम डिटेल से पढ़ेंगे कि बहिःस्रावी, अंतःस्रावी, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय ग्रंथियाँ, ये सब क्या होती है उसमें पढ़ेंगे हम। नेक्स्ट है तंत्रिका संवेदी उपकला, न्यूरोसेंसरी एपिथेलियम। जितने भी संवेदी अंग है, जैसे हमारा नेत्र है, हमारे जो कान है, नाक है, इनके अंदर पाई जाती है ये उपकला, तंत्रिका संवेदी उपकला आंतरिक भागों के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट है वर्णकित उपकला। वर्णकित उपकला यानी पिगमेंटेड एपिथेलियम इसको कह देते हैं। इसके अंदर क्या होता है, रंगा कण प्रेजेंट होते हैं, रंगीन कण, जिनको हम कहते हैं पिगमेंट्स। ठीक है, और इसी की वजह से हमें जो कलर दिखाई देता है। और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, आँख का जो रेटिना है, अपनी आईज़ है, उसका रेटिना जो पार्ट है उसमें ये प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये था हमारे पास उपकला ऊतक एपिथेलियम टिश्यू। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो अधिक से अधिक इसको शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, कमेंट करके भी हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।